Welcome back everyone, welcome to civil services study. Next test लगाते हैं यूपीएससी सिविल सेवा का टेस्ट नंबर 290, दो सौ नब्बेवा टेस्ट है। देखिए, समय निकाल कर जो पीछे वाले टेस्ट हैं उनका भी रिवीजन करते रहिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन है, नीचे दिए गए युग्मों का, युग्मों में से कौन सा जो है वो सुमेलित नहीं है। राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या वन, राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या टू, राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या सेवन, राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या एट। तो तीन तो यहाँ पर करेक्ट ही होंगे, कोई एक ही इनकरेक्ट है, कौन सा है वो? देखिए, राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या एक दिल्ली से जाती है अमृतसर, इसको बोलते हैं शेरशाह सूरी मार्ग, मतलब ग्रैंड ट्रंक रोड, करेक्ट है ये। और राष्ट्रीय राजमार्ग टू दिल्ली से कोलकाता तक जाता है, ये भी करेक्ट है। और राष्ट्रीय राजमार्ग एट दिल्ली से मुंबई जाता है, ये भी करेक्ट है। राष्ट्रीय राजमार्ग सेवन गलत है क्योंकि ये वाराणसी टू कन्याकुमारी है, इलाहाबाद टू कन्याकुमारी नहीं है। तो दिल्ली व अमृतसर के मध्य ऐतिहासिक शेरशाह सूरी मार्ग राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या वन के नाम से जाना जाता है। और राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या टू दिल्ली को कोलकाता से जोड़ता है। और बात करें राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या सात, देश का सर्वाधिक लंबा, दो हज़ार तीन सौ उनहत्तर किलोमीटर, और वाराणसी से जाता है ये कन्याकुमारी और बाया जबलपुर, नागपुर, हैदराबाद और बंगलुरु। तो तीसरा युग्म जो है वो सही सुमेलित नहीं है। राष्ट्रीय राजमार्ग एट है Delhi to Mumbai. Question number two है, स्वर्णिम चतुर्भुज महाराजमार्ग भारत के किन शहरों को आपस में जोड़ता है? किन किन को आपस में जोड़ता है स्वर्णिम चतुर्भुज? देखिए, दिल्ली को कोलकाता से और चेन्नई मुंबई, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर है दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता। तो स्वर्णिम चतुर्भुज महाराजमार्ग जो है गोल्डन क्वाड्रिलेटरल सुपर हाईवे, ये जो है भारत सरकार ने दिल्ली से कलकत्ता और चेन्नई मुंबई को जोड़ने वाली छः लेन वाली महाराजमार्गों की सड़क परियोजना प्रारंभ की। इस परियोजना के तहत दो गलियारे बनाए गए हैं। प्रथम जो गलियारा है वो उत्तर दक्षिण गलियारा, जो श्रीनगर को कन्याकुमारी से जोड़ता है, तथा द्वितीय पूर्व पश्चिम गलियारा जो सिलचर असम को पोरबंदर गुजरात से जोड़ता है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, इनमें से कौन सा राज्य हजीरा विजयपुर जगदीशपुर पाइपलाइन से नहीं जुड़ा है? कौन सा नहीं जुड़ा है? देखिए, उत्तर प्रदेश तो जुड़ा है, गुजरात भी जुड़ा, राजस्थान भी जुड़ा है, मध्य प्रदेश, एमपी सॉरी महाराष्ट्र, महाराष्ट्र नहीं जुड़ा है।
तो गैस पाइपलाइन गुजरात में हजीरा को उत्तर प्रदेश में जगदीशपुर से मिलती है और मध्य प्रदेश के बीजापुर के रास्ते से होकर जाती है। इसकी शाखाएँ राजस्थान के कोटा में और उत्तर प्रदेश के शाहजहाँपुर और बबराला व अन्य शहरों पर हैं। तो महाराष्ट्र इस लाइन में नहीं है। क्वेश्चन नंबर फोर है, नीचे दिए गए युग्मों में से कौन सा जो है वो सही सुमेलित नहीं है। देखिए, जलमार्ग संख्या एक, जलमार्ग संख्या दो, जलमार्ग संख्या तीन, एक के सामने वाराणसी व इलाहाबाद के मध्य, जलमार्ग संख्या दो सदिया व धुबरी के मध्य, जलमार्ग संख्या तीन कोट्टापुरम से कोम्मान तक। तो जलमार्ग संख्या तीन तो करेक्ट है, कोट्टापुरम से कोमान तक। जलमार्ग संख्या दो भी सही है, सदिया से धुबरी के मध्य। जलमार्ग संख्या एक गलत है क्योंकि ये इलाहाबाद से हल्दिया है, वाराणसी हल्दिया नहीं है। तो केवल एक यहाँ पर गलत है, हमको इनकरेक्ट ढूंढना है। तो देखिए, नौगांव में जलमार्ग संख्या एक इलाहाबाद तथा हल्दिया के मध्य गंगा नदी पर 1620 किलोमीटर और नौगांव में जलमार्ग संख्या दो सदिया व धुबरी के मध्य आठ सौ इक्यानवे किलोमीटर लंबा ब्रह्मपुत्र नदी पर है। और नौगांव में जलमार्ग जो थ्री है वो केरल के पश्चिमी तटीय नहर कोट्टापुरम से कोम्मान तक उद्योग मंडल तथा चंपकारा नहरें, और इसकी जो लंबाई है वो 205 किलोमीटर। तो सबसे लंबा गंगा नदी पर, सेकंड वाला है ब्रह्मपुत्र नदी पर आठ सौ इक्यानवे, सदिया से धुबरी, इलाहाबाद टू हल्दिया, इलाहाबाद उत्तर प्रदेश, हल्दिया पश्चिम बंगाल। क्वेश्चन नंबर फाइव है, निम्नलिखित में से कौन सा जो है वो सत्य है। देखिए, मरमागांव पत्तन देश के कुल निर्यात का नब्बे प्रतिशत लौह अयस्क निर्यात करता है। उड़ीसा में स्थित पारादीप पत्तन विशेषतः लौह अयस्क का निर्यात करता है और कोलकाता एक अंतःस्थलीय नदीय बंदरगाह है। तो कोलकाता एक अंतःस्थलीय नदीय बंदरगाह है, करेक्ट है ये। उड़ीसा में स्थित पारादीप पत्तन जो है वो लौह अयस्क का निर्यात करता है, ये भी सही है। जो मरमागांव पत्तन है वो देश के कुल निर्यात का नब्बे प्रतिशत लौह अयस्क निर्यात नहीं करता, गलत है पहला वाला स्टेटमेंट, आधा करता है कम से कम पचास प्रतिशत। तो हमको सही ढूंढना है, तो सही यहाँ पर केवल दो और तीन है, सी हो जाएगा इसका आंसर। तो देखिए, कथन एक असत्य है। मरमागांव पत्तन गोवा से देश के कुल निर्यात का आधा लगभग पचास प्रतिशत लौह अयस्क निर्यात करता है। कर्नाटक स्थित न्यू मंगलोर पत्तन केंद्रमुख खानों से निकले लौह अयस्क का निर्यात करता है। दूसरा सही है, तीसरा भी सही है। दूसरा सही है, उड़ीसा में स्थित पारादीप जो पत्तन है विशेषतः लौह अयस्क का निर्यात करता है। तीसरा सही है क्योंकि कलकत्ता एक अंतःस्थलीय बंदरगाह है, मतलब नदीय बंदरगाह है, रिवराइन पोर्ट बोलते हैं इसको। यह जो बंदरगाह है वो गंगा ब्रह्मपुत्र बेसिन के बृहद व समृद्ध पृष्ठभूमि को सेवा प्रदान करता है। ज्वारीय पत्तन होने के कारण तथा हुगली के तलछट जमाव से इसे नियमित रूप से साफ करना पड़ता है।
तो अलग से प्रश्न पूछा गया है, एसएससी ने कई बार किया है प्रश्न कि कोलकाता किस तरह का बंदरगाह तो रिवराइन पोर्ट है, एक नदिया बंदरगाह है। यूपीएससी सीधे सीधे नहीं पूछेगी तो स्टेटमेंट बना के पूछेगी, याद रखिए कम से कम। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, कलकत्ता पत्तन पर बढ़ते व्यापार को कम करने हेतु कौन सा सहायक पत्तन विकसित किया गया इनमें से? कलकत्ता कहाँ पर? पश्चिम बंगाल। तो अब चेन्नई तो काफ़ी नीचे है ना, ये तो हो नहीं सकता। मछलीपत्तनम आंध्र प्रदेश में, पारादीप उड़ीसा, इनमें से कोई एक आंसर है तो पारादीप नहीं है, इसका आंसर है हल्दिया। तो कोलकाता एक रिवराइन पोर्ट है, नदिया बंदरगाह है, इस पर बढ़ते व्यापार को कम करने हेतु हल्दिया सहायक पत्तन के रूप में विकसित किया गया। सातवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से जो भारत के प्राकृतिक बंदरगाह हैं? विशाखापत्तनम, कांडला पत्तन, तूतीकोरिन पत्तन और कोची पत्तन। कोची केरल में हो गया, तूतीकोरिन तमिलनाडु में हो गया, कांडला गुजरात, विशाखापत्तनम आंध्र प्रदेश। तो प्राकृतिक बंदरगाह कौन कौन से हैं इसमें? देखिए, कांडला गुजरात तो नहीं है, ये तो बनाया गया है। कोची केरल प्राकृतिक बंदरगाह, यहाँ पर तूतीकोरिन तमिलनाडु प्राकृतिक बंदरगाह तीन चार, और विशाखापत्तनम भी प्राकृतिक नहीं है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, केवल तीन और चार। तो देखिए, भारत के दक्षिण पश्चिम में अवस्थित कोची पत्तन एक लैगून के मुहाने पर स्थित एक प्राकृतिक पोताश्रय या बंदरगाह या फिर पत्तन है। पूर्वी तट के साथ तमिलनाडु में दक्षिणी छोर पर जो तूतीकोरिन पत्तन है वो भी एक प्राकृतिक पोताश्रय तथा इसकी पृष्ठभूमि भी अत्यंत समृद्ध है। बात करें विशाखापत्तनम की, स्थल से घिरा है, गहरा है, सुरक्षित है, लेकिन कृत्रिम बंदरगाह है। क्वेश्चन नंबर एट है, निम्नलिखित में से कौन सा हमारे देश का प्राचीनतम कृत्रिम बंदरगाह है? ये इंपॉर्टेंट है प्रश्न। तो इसका आंसर है चेन्नई। तो देखिए, चेन्नई पोर्ट मुंबई पोर्ट के बाद भारत का दूसरा सबसे बड़ा बंदरगाह है। ये 125 वर्ष पुराना है और मुख्य कंटेनर पत्तन से पहले ये प्रमुख यात्रा बंदरगाह भी था। चेन्नई पोर्ट बंगाल की खाड़ी में सबसे बड़ा बंदरगाह और भारत का दूसरा सबसे बड़ा सागरीय व्यापार केंद्र है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, निम्नलिखित में से किस पत्तन को स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद पहले पत्तन के रूप में विकसित किया गया? ऐसा देश के विभाजन के बाद कराची पत्तन की कमी को पूरा करने तथा मुंबई से होने वाले व्यापारिक दबाव को कम करने के लिए किया गया था। क्या है इसका उत्तर? इसका उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, कांडला पत्तन। तो देखिए, स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद कच्छ में कांडला पत्तन पहले पत्तन के रूप में विकसित किया गया। ऐसा देश विभाजन के बाद कराची पत्तन की कमी को पूरा करने तथा मुंबई से होने वाले व्यापारिक दबाव को कम करने के लिए किया गया था। और कांडला एक ज्वारिया पत्तन है। यह जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान व गुजरात के औद्योगिक तथा खाद्यान्नों के आयात निर्यात को संचालित करता है। देखिए, बहुत सारे प्रश्न इसमें ऐसे होंगे जो बिल्कुल आसान से होंगे, जिनको यूपीएससी सीधे सीधे तो पूछ नहीं सकती, स्टेटमेंट बनाकर ही पूछेगी। लेकिन अपने को कोर्स भी कंप्लीट करना है ना, अगर कोई आसान प्रश्न मिलता है तो सबको सॉल्व करते जाइए।
चलिए दसवां प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन से भारत के पूर्वी तट के बंदरगाह हैं? इंडिया का मैप सभी को बनाना आता होगा। तो ये ये वाला इधर का बंदरगाह है, अगर इनमें से इधर होगा तो एलिमिनेट हो जाएगा पश्चिमी तट का। तो हल्दिया पत्तन, काकीनाडा पत्तन, गंगावरम पत्तन और कशिया पत्तन। अब अगर आपको पता होगा किस स्टेट में है ये, तो ऐसे ही एलिमिनेट हो जाएगा। तो हल्दिया तो पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल में ना हल्दिया, तो ये हो गया पूर्वी तट पर। काकीनाडा कहाँ पर है? काकीनाडा, मछलीपत्तनम, विशाखापत्तनम, ये आंध्र प्रदेश में, ये भी हो गया। गंगावरम कहाँ पर है? गंगावरम आंध्र प्रदेश में, ये भी हो गया। कशिया कहाँ पर है? पश्चिम बंगाल में, ये भी हो गया। तो ये दोनों आंध्र प्रदेश हो गए, ये दोनों हो गए कहाँ पर? वेस्ट बंगाल। तो सारे के सारे तो हो गए, तो डी हो जाएगा इसका आंसर। तो दस प्रश्न थे इसमें, अच्छे से इनका रिवीजन कर लीजिएगा एक से दो बार। धन्यवाद।